Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे, मस्त होंगे और बहुत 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 अच्छे होंगे। तो यहाँ पर मेरी सुबह की मॉर्निंग शुरू हो गई है। काफ़ी पहले ही उठ गई थी मैं, 5 बजे तो मैं डेली आजकल उठती ही उठती हूँ, लेकिन यहाँ पर मैंने जो ब्लॉग है वो अपना थोड़ा सा let start किया है, क्योंकि सुबह सुबह जो है ना बच्चों के साथ ना भिड़ना मतलब हो जाता है। जैसे कि बच्चों को उठाओ, टॉयलेट करवाओ, उसके बाद उनको थोड़ा सा दूध वगैरह पानी वगैरह दो, मतलब इसमें ही बच्चे जो है टाइम वेस्ट कर देते हैं। वैसे मैं साथ साथ में किचन का भी काम कर रही थी, साफ़ सफाई होती है थोड़ी बहुत, चाय वाय के बर्तन वगैरह वो मैं कर रही थी। उसके बाद ही मैं अपना जो है झाड़ू आज लगाने वाली हूँ, नहीं तो मैं सुबह सुबह जल्दी झाड़ू लगा लेती हूँ। आज थोड़ा सा 7:30 का टाइम हो रहा है यहाँ पे और मेरा झाड़ू लग रहा है। यहाँ पर मैं झाड़ू लगाने से पहले जो है मैं अपने बिस्तर को जो है ना अच्छे से उसके जो तय मतलब साफ़ सफाई होती है वो कर लेती हूँ। अगर हर एक हाउस वाइफ को ना अपने बिस्तर को समेट लेना चाहिए उठते ही। जैसे अभी देखिए बच्चे उठे हैं, बच्चे बाहर गए हैं अभी, जैसे बाहर मैंने बाहर बिठा दिए क्योंकि अंदर ना थोड़ी सी गर्मी हो जाती है सुबह सुबह, जैसे गुम सा हो जाता है। तो हम क्या करते हैं, सुबह सुबह उठाती हूँ मैं बच्चों को और बाहर मंजे पे वहाँ पे चारपाई पे उनको सुला देती हूँ। तो बिस्तर वैसे भी खाली हो जाते हैं, तो अपने बिस्तरों को साफ़ अच्छे से कर लें। जैसे आप अपने घर में कोई भी चीज़ है वो बिखरी ना पड़ी रहे, उससे हमारे जो ग्रह है ना वो हमारे पीछे पड़ जाते हैं। जैसे राहु केतु जो भी है हमारे ग्रह, इन्हीं बिस्तरों की वजह से ही हमारे पीछे जो है ग्रह जो है इन कहीं ना कहीं ग्रहों का हमारे बिस्तर के साथ भी कनेक्ट है। तो आप सब अपना मतलब ऐसा तो हर एक हाउसवाइफ करती है, अपना बिस्तर तो समेटती है, लेकिन उठते ही अपने बिस्तर को सेट कर ले, नहीं तो आपके मतलब अगर आप चाहो कि दोपहर तक बिस्तर ऐसा ही पड़ा रहेगा उसके बाद ही साफ़ सफाई होगी तो और जो है राहु जो है पीछे पड़ जाते हैं। तो मेरे ऊपर भी पहले ऐसा ही था, थोड़े बहुत जो ग्रह है ना वो पीछे पड़ ही जाते हैं। अभी मैं अपने ग्रहों को शांत करने के लिए मैं यही करती हूँ डेली, जो कि अपनी घर की साफ़ सफाई और साथ में जो बिस्तर है ना उसको मैं ऐसे नहीं रहने देती हूँ कि 12 बजे टाइम मिलेगा तब जाके करूँगी, मैं ऐसा नहीं करती हूँ। जैसे मुझे मतलब तुरंत मैं जैसे सुबह झाड़ू लगाने से पहले अपने बिस्तर को तुरंत मैं अपने ठीक करती हूँ, तभी जाके मैं अपना झाड़ू लगाती हूँ। तो चलिए देखिए अभी मेरा फटफट जहाँ से मैंने झाड़ू लगा दिया है, अभी मुझे अपने रूम का भी बिस्तर वो ठीक करना है। तो इसके सामने ही बगल में ही मेरा रूम है, अभी झाड़ू लगा रही हूँ यहाँ पे। तो चलिए अपने रूम में जाके फटाफट से अपना बिस्तर को सेट कर लेते हैं।
तो यहाँ पर देखिए फाइनली अभी फ्रेंड्स मैं अपने रूम में आ गई हूँ। और आप सोच रहे होंगे कि अभी इतनी ज़्यादा गर्मियाँ आ गई हैं तो आपको ये भी नीचे जो शीट डाली है मैंने वाटर प्रूफ वाली, तो ये अभी हटा देनी चाहिए। तो दरअसल बात ये है कि अभी बच्चों को ना मैंने डायपर पहनाना बंद कर दी है, कभी कभी पहना देती हूँ जिस दिन मैं थकावट में होती हूँ, तो ऐसे मैं डायपर नहीं पहनाती हूँ, क्योंकि बच्चों का भी माबिया तो अभी बोलती है मम्मा मुझे डायपर नहीं पहनना है, क्योंकि उसको मैंने आदत डाली है कि सुबह सुबह जैसे नाइट को भी टाइम मिलता है तो मैं उसको टॉयलेट करवा देती हूँ। तो अभी थोड़ा सा ना फ़र्क पड़ गया है कि डायपर ना पहनने वो मैं कभी कभी पहना देती हूँ। वैसे डेली मैं अभी देखिए रूटीन मैंने रखी है कि अभी डायपर पहनाना इनको बंद करने जा रही हूँ मैं, ताकि इनको आदत पड़ जाए कि टॉयलेट मतलब रोकने की क्षमता हो जाए और बाद में करवा लेता है इंसान। तो जैसे अभी इनकी अच्छी ये हैबिट तो एक अच्छी बनने जा रही है। तो फिर क्या होता है कि कभी कभी जो बच्चे हैं ना टॉयलेट कर ही देते हैं ना बिना डायपर के, तो फिर उसी का रिस्क रहता है कि गद्दे में टॉयलेट ना चला जाए, इसलिए मुझे वाटरप्रूफ जो शीट है ना वो डालनी ही पड़ती है। और ये मैंने तीनों जितने भी बेड है ना हमारे घर में, हम सभी के ऊपर डाली है कि बच्चा कभी भी कहीं पे भी, अभी माधव छोटा है तो वो कहीं पे भी चढ़ जाता है तो टॉयलेट का कोई पता नहीं होता है उसका, क्योंकि बोलना तो शुरू हो गया अभी, लेकिन फिर भी बच्चे का डर रहता है। तो देखिए 1 साल की बात है, उसके बाद तो हम ये हटा ही देंगे, तो तब तक के लिए हमें ये manage करना पड़ेगा। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स बच्चे जैसे उठ जाते हैं ना, तो यहाँ पे 10-11 का टाइम हो रहा है अभी। तो हमारा यहाँ पे ना खाना वाना हो गया था, सुबह हमने बनाई थी भिंडी, क्योंकि आजकल हमारे घर की भिंडी तैयार हो गई है, तो कभी हम मसाले वाली भिंडी बना लेते, कभी हम सादी वाली भिंडी बना लेते हैं। यहाँ पर हमारा खाना वाना हो गया था। उसके बाद देखिए धूप इतनी ज़्यादा कड़क रही थी ना कि 11, 12, 12 का टाइम हो गया था यहाँ पे, और इतनी ज़्यादा धूप और बच्चे नहाने के लिए इतना मतलब तैयार हो गए थे। और यहाँ पर देखिए हमारे गांव में ही इतनी बड़ी आग लगी हुई है, मतलब सफ़ेदे होते हैं ना बड़े बड़े पौधे, उनके बीच में ही आग चली हुई थी और पता नहीं कितनी दूर तक, तो मतलब उसका ठिकाना ही नहीं था, इतनी ज़्यादा आग लग चुकी थी। गर्मियों में हमारे खेतों में आग लगाई जाती है तो उसी की वजह से ना जो आग है वो फैलती जाती है, आगे बढ़ती जाती है, उसी मतलब उसकी वजह से जो पौधे हैं उनको भी नुकसान हो जाता है। यहाँ पर मैं बच्चों के लिए आज माबिया का 2-3 दिन से रट लगी हुई थी कि मेरे लिए मम्मा केक बनाओ, केक बनाओ। तो मैंने सोचा था कि जैसे मुझे आज टाइम फ्री मिलेगा तो मैं केक आपके लिए बना दूँगी। यहाँ पर मैंने देखिए कुछ भी सब देसी जुगाड़ बना रखा है। जो मैंने ये जी ली है ना जो कटोरा यो बड़ा वाला, तो आपने इस पतला लेना, ये मैंने मोटा ले लिया था तो बाद में एंड में मुझे थोड़ी सी गड़बड़ हो गई थी, लेकिन आपको थोड़ा सा जैसे एल्युमिनियम का कोई बर्तन हो वो वाला ले लीजिए, पतला लेना है, ठीक है, मोटा नहीं लेना। ये मोटा मैंने ले लिया था, उससे परत जो है चिपक जाती है नीचे। तो मैंने ये देखिए जो पेपर है ना, ये भी मैंने नॉर्मल पेपर जो घर पे होते हैं, आप बच्चों की लिखने वाले पेपर होते हैं, आप उसको भी कट करके लगा सकते हैं। और देखिए मैंने इसमें क्या क्या डाला है, अब जैसे मैदा और मैंने सिर्फ दही और मैदा, चीनी, साथ में ऑयल। कैसे मैंने ये बनाया है, अगर आप चाहते हैं कि मैं आप सबसे शेयर करूं तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट में बोल दीजिएगा। तो यहाँ पर मेरा देखिए अभी बेक तैयार हो गया था। एंड में मैंने डाल दिया था इनो, ना तो मैंने बेकिंग सोडा डाला, ना तो मैंने बेकिंग पाउडर डाला, कुछ नहीं डाला। मीठा सोडा होता वो भी नहीं डाला, सिर्फ मैंने दही और ऑयल और चीनी साथ में डाल दिया मैंने मैदा, ठीक है। बस इतनी चीज़ें डालनी है। उसके बाद आपको अच्छे से फेंट लेना है इसको। मैंने स्पून दोनों इकट्ठे करके, जो फॉग होती है ना, फॉग वाले स्पून, वही मैंने लिए थे और उससे मैंने अच्छे से मिक्स किया, एकदम मस्त बन गया था। तो अभी देखिए जैसे बन के तैयार होगा तो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पर देखिए मेरा जो है अच्छे से टूथपिक तो नहीं थी मेरे पास, लेकिन ये देखिए अभी मैंने फॉग के साथ ही चेक कर लिया था, बिल्कुल एकदम मस्त बना था। बस कमी यहाँ पे ये रह गई थी, अभी आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पर कमी क्या थी। तो मैंने ना किनारे पहले नाइफ़ के साथ आपको, छुरी के साथ, चाकू के साथ आपको किनारे इसके छुड़ाने होते हैं। मैंने बिना छुड़ाए ना इसको पलट दिया। ये देखिए इस तरह से पलटा, लेकिन निकला ही नहीं वो बीच में से। थोड़ा सा ना टूट जाता है जब इसको आप ज़ोर ज़ोर से, मैंने 2-3 बार इसको ठप ठप कर टैप टैप किया, लेकिन जो है ना निकला ही नहीं। तो उसके बाद देखिए मैंने थोड़ा सा किया, चारों तरफ से किनारे इसके छूट गए थे, लेकिन देखिए ये बीच में से निकल के एकदम इतना अच्छा बना था ना कि बीच में से ही निकल के बाहर आ गया। तो नीचे चिपका क्यों था, मोटे की वजह से। ये भी मैंने कटोरा लिया था ना, ये मोटा वाला है, पर तो मोटी है इसकी, उसी की वजह से ये चिपकता है नीचे। पतला लोगे ना वो जल्दी छोड़ देता है आसानी से। और केक तो एकदम मस्त बना था, बिल्कुल भी कोई भी आप बोलो ना कि कमी पेश करोगे, बिल्कुल एकदम इक्वल प्रोडक्ट, जितने भी इक्वल मैंने थे ना वो पूरे पूरे मतलब अच्छे एकदम फिट रहे इसमें। और उसके बाद देखिए मैंने आपको दिखा दिया ना केक कैसा बना है। तो खाने का केक मैं आप सबसे शेयर नहीं कर पाई थी, क्योंकि वहाँ पे हस्बैंड जी बैठे होते हैं ना, तो वो बोलते हैं मुझे बीच में नहीं लेना है वीडियो में, तो फिर <laughs> मुझे वो वीडियो स्किप करनी पड़ी थी। तो यहाँ पर देखिए आज मैं और मम्मा जी लग गए हैं। यहाँ पर टाइम हो रहा है 3:30-4 का टाइम हो रहा था, और उसके बाद हम लग गए थे पूरे बेड के कपड़े निकाले बाहर। उसके बाद हमने फिनाइल डाली है, फिनाइल होती है ना वो वाइट वाली गोली, वो फिनाइल डाली थी। तो फ्रेंड्स शाम का खाना भी बन गया है, हमने बनाया था कढ़ी चावल। और फ्रेंड्स आज का हम ये छोटा सा ब्लॉग यहीं पे एंड करते हैं। आशा करती हूँ आपको ब्लॉग अच्छा लगा है। अगर अच्छा लगा तो like, subscribe, share. Thanks for watching video friends, bye bye.